हेलो डियर स्टूडेंट्स, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग? और I hope आपने क्वेश्चन नंबर थ्री एंजॉय किया होगा, है ना। बहुत सारे लोग कोशिश कर रहे हैं आंसर सही सही देने की, लेकिन मैं आपकी हिम्मत की दाद दूंगा। आपने एफर्ट डाले हैं, कई सारे ऐसे बच्चे जिनको पता भी है, राइट, और कई सारे ऐसे बच्चे हैं जो कोशिश कर रहे हैं। कोई बात नहीं, मैं इस क्वेश्चन का आंसर एक्सप्लेन करूंगा आप सभी को, और डेफिनेटली आपको ये जो जानकारी दी जाएगी, ये जानकारी अगर आप किसी वजह से याद रख पाते हो तो इसके बेसिस पर आने वाले भविष्य के सारे क्वेश्चन आपसे सॉल्व होंगे। ठीक है, तो आइए शुरुआत करें कि क्या है ये क्वेश्चन और क्या है इसका डिस्कशन। क्वेश्चन नंबर थ्री का डिस्कशन हम कर रहे हैं और ये था क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है। आपसे रेप्टिलियंस के डाइवर्सिफिकेशंस की बात की जा रही है कि जब एनिमल्स जमीन की तरफ बढ़े, जमीन पर कदम रखा और डाइवर्सिफाई होना शुरू हुए, तो स्कल के अंदर कैसे कई सारे बदलाव हुए हैं और स्कल के अंदर पाए जाने वाले एक ओपनिंग को लेकर के बात हो रही है जो आई सॉकेट के पीछे ही होता है। अगर ये नहीं है तो ऐसे लाइफ फॉर्म्स को एनाप्सीड्स कह दिया जाता है, लेकिन ऐसे लाइफ फॉर्म्स जिनके अंदर एक सिंगल ओपनिंग प्रेजेंट है उन्हें सिनाप्सीड्स कह दिया जाता है। और अगर किसी मेंबर के अंदर दो ऐसे होल्स या दो ऐसे ओपनिंग्स दिख जाती हैं तो उसे डायप्सीड कह दिया जाता है। कितना आसान सा कॉन्सेप्ट है। तो आइए देखें कि एग्जैक्टली कॉन्सेप्ट क्या है, फिर क्वेश्चन पर आएंगे। तो ऐसा कुछ आपको याद रखना है, ठीक है, कि जो स्कल है उस प्रिमिटिव लाइफ फॉर्म्स की जो कि समय पर पाए जाते थे, जो कि एंसेस्ट्रल ग्रुप माने जाते हैं मैमल्स के भी, रेप्टिलियंस के भी, और उसके बाद आगे चल करके जो और भी कई सारे ग्रुप्स यहाँ से डाइवर्सिफाई हुए उन सभी के। तो एनाप्सीड का मतलब क्या, सिनाप्सीड का मतलब क्या और डायप्सीड का मतलब क्या है ना। पहला जो स्कल आप देख रहे हो, this is what the anapsid है ना। Skull lack one or more skull opening, इसके ऊपर किसी प्रकार की ओपनिंग नहीं है, आई सॉकेट के पीछे। वहीं पर यहां पर आप देखते हैं आई सॉकेट के पीछे एक ओपनिंग प्रेजेंट है, जिसे फेनेस्ट्री या फिर टेम्पोरल ओपनिंग भी कह दिया गया है। ठीक है, इस तरफ एक और उस तरफ भी एक। ठीक, ऐसे यहां पर अगर आप देख रहे हैं तो यहां पर दो, तो ये है एनाप्सीड, ये है सिनाप्सीड और ये है डायप्सीड, क्योंकि दो है। तो ये जो नंबर ऑफ ओपनिंग्स है इसी को लेकर के सारी कहानी है। और अब जरा रेप्टाइल्स के एवोल्यूशन की जो सीक्वेंस है उसको भी देख लो, क्योंकि मेन जो मुद्दा है, जो क्वेश्चन बनने का, वो यहीं से है। तो अब बात कर रहे हैं उस ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल की या एंसेस्ट्रल ग्रुप की जो कि सबसे पहली बार जमीन की तरफ बढ़े और उनके अंदर वो सारे जरूरी एडप्टेशंस पाए जाते थे या पाए गए, है ना। तो हम बात करें एमनियोट्स की। एमनियोट्स का मतलब we are talking about the ancestors of.
लैंड एनिमल्स, है ना, एमनियोट्स। उसके बाद ये सारे के सारे एनाप्सीड्स थे, ठीक है। ऐसा माना जाता है कि एनाप्सीड्स इन ओरिजिन है, इसीलिए कई बार एनाप्सीड्स को एंसेस्ट्रल ग्रुप भी कह दिया गया है। कई सारे मेंबर्स ऐसे हैं जो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं और कई सारे मेंबर्स आज भी जिंदा है। अब ध्यान से देखिएगा, एनाप्सीड्स से दो अलग अलग जो है कैटेगराइजेशन देखने को मिलता है। सिनाप्सीड इज अ कैटेगरी, और ये सिनाप्सीड वाली कैटेगरी मैमल्स की लीनिएज मानी जाती है, है ना। सो जो हमारे कभी जो मैम, जो मैमल्स के एंसेस्टर थे वो क्या थे, सिनाप्सीड्स थे, ठीक। उसके बाद ये जो बची हुई ग्रुप है ये रेप्टाइल्स को फॉर्म करती है, और reptiles mainly they belongs to the category diapsid, है ना। डायप्सीड वो ग्रुप है जो सारे रेप्टिलियंस, जो नॉन रेप्टिलियंस है उनका लीनिएज है, उनको फॉर्म किया है। तो this is the ancestral lineage of all reptiles, major reptiles. अगर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहां से लेकर के यहां तक ऑल रेप्टाइल्स, तो डायप्सीड्स हैं सारे के सारे रेप्टाइल्स, ध्यान रखिएगा। एनाप्सीड तो एंसेस्ट्रल ग्रुप था, लेकिन अब कुछ जगहों पर एनाप्सीड कंडीशन फिर से देखी जाती है, जैसे कि यहां पर इस जगह पर एनाप्सीड वाली कंडीशन फिर से देखी जाती है, लेकिन मॉलिक्यूलर सीक्वेंसेस ये कहते हैं कि टर्टल वाला जो ग्रुप है ये काफी ज्यादा करीबी है किसके, रेप्टाइल्स के, मतलब डायप्सीड्स के। लेकिन कंफ्यूजन अभी भी है क्योंकि इनके स्कल के अंदर एनाप्सीड वाली कंडीशन पाई जाती है। तो अगर आपको ये कंप्लीट आउटलाइन याद है तो फिर आपको कई सारे क्वेश्चंस में फायदा मिल जाएगा। जैसे कि रेप्टाइल्स का ये जो डायप्सीड वाला ग्रुप है ये आर्किसोरस, मतलब एंसेस्टर्स ऑफ डायनासोर्स, और उसके बाद फिर लेपिडोसॉरस, जिन्हें हम एंसेस्टर्स ऑफ ऑल जो रिसेंट टाइप के रेप्टाइल्स हैं उनको मानते हैं। और इस प्रकार से कुछ कैटेगराइजेशंस अगर आपको ध्यान है तो आप ऐसे सारे क्वेश्चंस को आराम से सॉल्व कर सकते हो, बहुत ईजी होता है। एक और ट्री मैं लेकर के आया हूं आप सभी के लिए ताकि इसका एक बार और रिवीजन हो जाए ऐसे सिंपल तरीके से, ठीक, ओके। अगर ये सारा कुछ आपको दिख रहा है तो ठीक, नहीं दिख रहा है तो इसको हम रीअरेंज भी कर सकते हैं, लेकिन कोई डर डरने की बात नहीं, आराम से हर एक चीज आपको दिखेगी। मैं इसकी अरेंजमेंट भी कर दूं तो आई होप अब आपको सारी चीजें अच्छे से दिख भी रही होंगी। और यहाँ पर भी वही सारी बातें हैं कि एमनियोट्स हैं, एमनियोट्स सबसे पहले यहाँ पर देखे गए, उसके बाद फिर ये वाला जो ग्रुप है सिनाप्सीड या थेराप्सीडा कह दिया जाता है, जो कि मैमल की लीनिएज है, ये रहे मैमल्स, है ना। उसके बाद फिर आप देखते हैं तो डायप्सीडा है ना, कंप्लीट रेप्टाइल्स का जो पूरा का पूरा ग्रुप है यहां से लेकर के यहां तक, और कई सारे एनाप्सीड्स जो हैं वो तो आज एक्सटिंक्ट भी हो चुके हैं। तो एग्जैक्ट क्या आउटलाइन है जो भी रेप्टिलियंस है उनके डाइवर्सिफिकेशन की, अगर आपको पता है तो आराम से आप इस तरह के क्वेश्चंस का आंसर दे सकते थे, ठीक है। तो बात नहीं क्वेश्चन के ऊपर फटाफट।
ये रहा क्वेश्चन और बताओ इसका आंसर। तो क्वेश्चन के हिसाब से यहां पर तीन तरह की जानकारियां दे रखी हैं, जैसे कि ये स्कल का स्ट्रक्चर दे रखा है, यहां पर उनके नाम दे रखे हैं और यहां पर उनके एग्जाम्पल दे रखे हैं। अब आपको यही देखना है कि ये जो ए वाला स्कल है वो क्या है, एनाप्सीड है। जाहिर सी बात है एनाप्सीड है मतलब ए टू के साथ कॉम्बिनेशन करेगा, ठीक। और अभी हमने देखा कि एनाप्सीड का एक एग्जाम्पल जो नोन है that is tortoise, right, okay. तो अब जरा इसके साथ देखें, ऐसा कोई कॉम्बिनेशन अगर आपको मिल जाए तो A then two and then Z, A to Z कहीं पर ऐसा कुछ है क्या? जी हाँ, ए टू जेड यहां पर मुझे दिखा, बाकी और कहीं नहीं है। बाकी सब चीजें देख लें कि सिनाप्सीड की बात कर रहे हो, सिनाप्सीड मतलब आप बात कर रहे हो किसके बारे में, इसके बारे में। कई जगहों पर यूरियपसीड भी कह दिया जाता है, कई जगहों पर थेरापसीड भी कह दिया जाता है और कई जगहों पर सिनाप्सीड भी कह दिया जाता है। इसका कोई एग्जाम्पल, तो इसका कोई एग्जाम्पल अगर आपको नहीं आता तो एक बार यहां देख लो इस जगह पर, ठीक है। तो सिनाप्सीड का ऐसा कोई एग्जाम्पल आपको यहां दिख रहा हो तो बता दो, ठीक। अगर नहीं दिख रहा है तो इसका एग्जाम्पल देखिए, डायप्सीड का कोई एग्जाम्पल, डायप्सीड के लिए क्या जाना चाहिए, सी के साथ वन, सी के साथ वन का कॉम्बिनेशन कहां पर है, सी के साथ वन का कॉम्बिनेशन यहां पर है, एक तो यहां पर है और एक तो यहां पर है, मतलब यह ऑप्शन भी गया। और बाकी ऑप्शंस तो आप इस प्रकार से हटा चुके थे कि भाई इसके साथ जेड होना चाहिए था, यहाँ पे भी नहीं है, इसके साथ भी जेड होना चाहिए था, यहाँ पर भी नहीं है, तो बाकी सारे ऑप्शंस तो ऐसे ही आपके हट जाते हैं। तो चेक करिए कि अब डायप्सीड मतलब सी वन और उसके बाद अब आप इसके साथ भी जा सकते हैं, रेप्टाइल्स, डायप्सीड मतलब रेप्टाइल्स, ठीक। और इसके साथ भी जा सकते हैं अगर आपने यहां इस इमेज को देख रखा है, डायप्सीड और ये रहा एक्थियोसॉर्स, है ना, इसके साथ भी जा सकते हैं। तो इस बात को लेकर के इस क्वेश्चन में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, लेकिन अगर सही मायने में देखा जाए तो ऐसा कोई ऑप्शन बचता ही नहीं है। तो अब क्या होना चाहिए हमारा आंसर? हमारा आंसर होना चाहिए सी वन और वाई, ऐसा कुछ है क्या? सी वन और वाई एक ही जगह पर है, है ना, एक ही जगह पर है, इस जगह पर है, और उसके बाद और कहीं पर, जी हाँ, अब कहीं पर कोई ऑप्शन नहीं है, कोई चांस नहीं है। और जो जो भी जानकारी आपको मैंने दी ट्रीज के हिसाब से, कैटेगराइजेशन के हिसाब से, अगर वो जानकारी उतनी भी आपके ध्यान में है तो आराम से इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो। अब अगर हम बात करें किसकी, इक्थियोसॉर्स की, तो इक्थियोसॉर्स किसके साथ जाएगा, देखो जरा, it should go with B three X.
मतलब बी जो कि हम पहले ही जोड़ चुके हैं और उसके बाद एक्स ये इसके साथ, ठीक है। तो इक्थियोसॉर्स को लेकर के थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो सकता है कि कुछ ट्रीज में आपको दिखाई दे, लेकिन ओवरऑल अगर देखें तो थर्ड से ज्यादा और कोई बेहतर आंसर नहीं हो सकता। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? थर्ड। ऐसे ही कई सारे क्वेश्चंस पूछते हैं, लेकिन अगर बेसिक जानकारी भी है कि सिनाप्सीड्स मतलब आप मैमेलियन लीनिएज की बात कर रहे हो, डायप्सीड मतलब आप रेप्टिलियंस लीनिएज की बात कर रहे हो, और एनाप्सीड का मतलब आप प्रिमिटिव एंसेस्ट्रल ग्रुप या फिर आप टॉर्टोइज वाले ग्रुप की बात कर रहे हो, तो भी आपके काफी सारे क्वेश्चंस इतनी जानकारी से भी सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। तो आई होप ये छोटा सा जो ट्रिक मैंने बताने की कोशिश की है, थोड़ी सी जानकारी देने की कोशिश की है, ये आपके काम आएगी और आप ऐसे आने वाले सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे। तो इसी के साथ thank you, thank you so much, और अब मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ। Happy learning, thank you.